हेलो दोस्तों, Upsc hindi के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। Upsc hindi द्वारा UP PCS प्री 2023 के लिए चलाई गई इस टेस्ट सीरीज़ के पार्ट सेवन को भी डिस्कस किया जा रहा है और इसके अंतर्गत हम हिस्ट्री और ज्योग्राफी के प्रश्नों को कवर कर रहे हैं। इसके पहले इस पार्ट की जो है तीन क्लासेस हो चुकी हैं। आज की क्लास ये इसकी चौथी क्लास होगी। तो आज की क्लास को शुरू कर रहे हैं और आज का अगला प्रश्न जो है उसको देख लेते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला कथन है कि भारत में हिमालय केवल पांच राज्यों में फैला हुआ है। दूसरा कथन कह रहा है कि पश्चिमी पश्चिम घाट केवल पांच राज्यों में फैले हुए हैं। और तीसरा कथन है कि पुलिकट झील केवल दो राज्यों में फैली हुई है। देख लेंगे इन कथनों को और प्रश्न है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। विकल्प देखेंगे, ए है केवल एक और दो, बी है केवल तीन, सी है केवल दो और तीन और डी है केवल एक और तीन। तो इसमें हम देख लेंगे कि कथनों को एक बार। तो पहला कथन ये कह रहा है कि भारत में हिमालय केवल पांच राज्यों में फैला हुआ है। तो देखें भारत में हिमालय को, तो ये जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, आ, देख लेंगे उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश के साथ साथ जो है उत्तर पूर्व के अन्य राज्यों में भी तथा पश्चिम बंगाल में भी फैला हुआ है। तो इस प्रकार ये पहला कथन जो है हो जाएगा गलत हो जाएगा। कह रहा है कि भारत में हिमालय केवल पांच राज्यों में फैला हुआ है, जबकि देखेंगे हिमालय जो है आ, का विस्तार जो है वो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश तथा अन्य जो है कि उत्तर पूर्व के अन्य राज्यों में तथा इसके साथ ही साथ जो है कि वेस्ट बंगाल में भी दिखता है। तो इस प्रकार ये पहला जो कथन हो जाएगा वो गलत हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कि पश्चिम घाट केवल पांच राज्यों में फैले हुए हैं। तो अगर हम पश्चिमी घाट को देखें तो इसका विस्तार जो है, अगर हम पश्चिमी घाट का विस्तार देखें तो इसका विस्तार जो है कि गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल देख लेंगे और तमिलनाडु जो है कि इतने राज्यों में जो है कि पश्चिमी घाट का विस्तार है। तो इस प्रकार इसको देखेंगे दूसरा कथन भी गलत हो जाएगा, पहला और दूसरा दोनों कथन। तीसरा है कि पुलिकट झील केवल दो राज्यों में फैली हुई है, तो ये कथन बिल्कुल सही है। पुलिकट झील को देखें तो ये भारत के पूर्वी तट पर स्थित जो है दो राज्यों में फैली हुई झील है। और पुलिकट झील किन किन राज्यों में है तो इसको हम देख लेंगे, ये जो है कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में फैली हुई है। तो इस प्रकार इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि केवल तीन। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? तो देख लेंगे ग्रेट निकोबार के आ, सबसे निकट जो है कि इसमें कौन सा द्वीप है। पहला है सुमात्रा, बी है बोर्नियो, सी है जावा और डी है श्रीलंका। तो इसमें हम देख लेंगे जावा, सुमात्रा और बोर्नियो को, तो ये जो है कि इंडोनेशियाई द्वीप समूह के भाग हैं और एक है श्रीलंका। तो इसमें हम भौगोलिक रूप से देखें तो ग्रेट निकोबार के सबसे नज़दीक कौन सा है, तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सुमात्रा। देख लेंगे सुमात्रा जो है वो ग्रेट निकोबार से ग्यारह सौ अंठानवे किलोमीटर है। वहीं अगर हम श्रीलंका को देखें तो ये चौदह सौ छत्तीस किलोमीटर दूर है। आ, जावा को देखेंगे, जावा जो है कि चौबीस सौ नब्बे चौबीस सौ नब्बे किलोमीटर है। और श्रीलंका को देख लेंगे, श्रीलंका को चौदह सौ छत्तीस और बोर्नियो को हम देख लेंगे तो बोर्नियो जो है चौबीस सौ एक किलोमीटर ग्रेट निकोबार से है। तो इस प्रकार सबसे निकट जो भौगोलिक रूप से देखें तो सबसे निकट जो है ग्रेट निकोबार के वो सुमात्रा हो जाएगा और ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला है निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। एक तरफ देखेंगे पहाड़ियां दी हुई हैं, पहाड़ियों के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ जो है इनसे संबंधित क्षेत्रों को दिया गया है और इसको हम देख लेंगे। इसमें प्रश्न कह रहा है कि उपयुक्त युग्मों में से आ, कौन सा सही सुमेलित है। तो इसमें पहला कह रहा है कि कार्डामम पहाड़ियां कोरोमंडल तट पर है, दूसरा है कैमूर पहाड़ियां कोंकण तट पे है, तीसरा है महादेव पहाड़ियां मध्य भारत में है और चौथा है मिकिर पहाड़ियां पूर्वोत्तर भारत में है। तो देख लेंगे इसमें विकल्पों को, ए है एक और दो, बी है दो और तीन, सी है तीन और चार और डी है दो और चार। और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि तीन और चार ही केवल सही है। अब हम एक एक करके देख लेते हैं इसको। कार्डामम पहाड़ी को देख लेंगे, देखेंगे कार्डामम पहाड़ियों को, तो ये पहाड़ियां जो हैं तमिलनाडु व केरल की सीमा पर जो है कि मालाबार तट के समानांतर है, ना कि कोरोमंडल तट के। तो ये पहला जो हो जाएगा इसलिए गलत हो जाएगा, ये मालाबार तट के समानांतर है, तो इस प्रकार पहला जो हो जाएगा गलत हो जाएगा। दूसरा हम कैमूर की पहाड़ियों को देख लेते हैं, तो ये पहाड़ियां जो हैं कैमूर की पहाड़ियां, ये जो है कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा बिहार में जो है चार सौ तिरासी किलोमीटर की लंबाई वाली ये पहाड़ियां हैं, इतने दूरी में जो है कि ये विस्तृत हैं। और तो इसको हम देख लेंगे तो ये जो है कि कोंकण तट से संबंधित नहीं है।
और तीसरा हम महादेव की पहाड़ियों को देखें तो महादेव की पहाड़ियां जो है कि मध्य प्रदेश में विस्तृत हैं और ये सतपुड़ा पर्वत का विस्तारित भाग है। सतपुड़ा पर्वत का विस्तारित भाग हम देख लेंगे जिसमें कि महादेव, मैकाल मैकाल ये दोनों जो है कि पर्वत आ जाएंगे सतपुड़ा के विस्तार में। तो इसको हम देख लेंगे, महादेव पहाड़ियां मध्य भारत में है, ये जो है कि सही हो जाएगा। मिकिर की पहाड़ियों को देखें तो ये पूर्वोत्तर भारत में स्थित पहाड़ियां हैं। मिकिर पहाड़ियां जो हैं वो असम राज्य में काजीरंगा जो नेशनल पार्क है उसके दक्षिण में स्थित हैं। तो इस प्रकार देखेंगे ये पूर्वोत्तर भारत से संबंधित है। और अगर इन पहाड़ियों को देखें, मिकिर की पहाड़ियों को, तो ये जो कार्बी आंगलोंग पठार है, जो कार्बी आंगलोंग पठार जो है ये एक तरह से देखें तो इन्हीं उसी का हिस्सा है। तो इस प्रकार इसमें जो है कि पहला और दूसरा गलत है और तीसरा चौथा सही है। तो इसमें सही सुमेलित कर इसमें सही सुमेलित कौन सा है ये कह रहा है, तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला कर देख लेते हैं प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। और इसमें हम देख लेंगे आ, नील हरित शैवाल, धान। इसमें हम देखेंगे इसमें ये प्रश्न कह रहा है ये जो सुमेल किया गया है ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण से इसको जो है कि मिलान किया गया है। और बी कह रहा है कि राइजोबियम लेग्यूमिने सेरम मटर, एजो एजोटोबैक्टर गेहूं और डी है एजोला मक्का। तो इसमें अगर हम देख लेंगे तो एजोला, एनाबीना, नॉन स्टॉक, नील हरी शैवाल आदि जो हैं ये धान की फसल में जो है कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण को बढ़ावा देते हैं। तो ये पहला जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। और इनको अगर हम देखें तो ये जैव उर्वरक का भी कार्य करते हैं। बाकी हम देखें जो है कि राइजोमियम राइजोबियम लेग्यूमिनिसेरम को, तो ये जो है कि मटर यानी कि पाइसम सेटाइवम की फसल में जो है ये ना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करते हैं, तो ये हो जाएगा। एजोटोबैक्टर को हम देखेंगे तो एजोटोबैक्टर जो है वो गेहूं की फसल में नाइट्रोजन स्थिरीकरण कारक है, तो इस प्रकार ये भी सही हो जाएगा। अगर इसमें अजोला को देखें तो अजोला जो है कि मक्का की फसल में नाइट्रोजन स्थिरीकरण कारक के रूप में प्रयुक्त नहीं होता है, इसलिए जो चौथा मिलान हो जाएगा वो सुमेलित नहीं होगा। और प्रश्न भी कह रहा है कि इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की आबादी में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है। और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे, ए है बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत, बी है उन्नीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत, सी है इक्कीस दशमलव पाँच प्रतिशत और डी है अठारह दशमलव दो प्रतिशत। तो इसमें हम देख लेंगे अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है उत्तर प्रदेश की आबादी में। ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी बीस दशमलव छह नौ प्रतिशत। देखेंगे उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का जो प्रतिशत है बीस दशमलव छह नौ प्रतिशत है। और अगर हम अनुसूचित जनजाति को देखें, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत देखें तो ये शून्य दशमलव छह प्रतिशत है। तो इस प्रकार हम देखेंगे ऑप्शन इसमें ए जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त है? तो हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त फसल इसमें से कौन सी है? आ, देखेंगे आ, हरी खाद क्या है, तो आ, मिट्टी के लगातार दोहन होने से जो है उसमें उपस्थित पौधों की वृद्धि के लिए जो मिट्टी में जो तत्व पाए जाते हैं वो नष्ट हो जाते हैं और इन्हीं की क्षतिपूर्ति के लिए जो है कि मिट्टी की उपजाऊ शक्ति बनाए रखने के लिए हरी खाद का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें हम ऑप्शन देख लेते हैं, ए है आलू, बी है गन्ना, सी है सनई और डी है चना। तो देखेंगे हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त फसल कौन सी है, तो ऑप्शन नंबर इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सनई सबसे उपयुक्त फसल इसके लिए सनई हो जाएगी। तथा अन्य फसलों में हम देख सकते हैं जैसे कि लोबिया, मूंग, उड़द आदि भी जो है कि हरी खाद के लिए उपयुक्त फसलों में से आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें पहला कथन देखेंगे। पहला कथन क्या कह रहा है? पहला कथन है कि एशिया महाद्वीप का अधिकांश भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, किंतु इंडोनेशिया के कुछ द्वीप दक्षिणी गोलार्ध में स्थित हैं। और दूसरा कथन कह रहा है कि एशिया में काकेसाइड, मंगोलाइड, नीग्रो व प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के लोग निवास करते हैं। तो इसमें हम देख लेंगे कौन सा कथन सही है। विकल्पों को देखें तो ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि एक और दो दोनों कथन जो है कि इसमें सही हो जाएंगे। इसमें हम एशिया महाद्वीप को देखें तो जो है एशिया महाद्वीप का अधिकांश भाग हम देखेंगे तो ये उत्तरी गोलार्ध में है। एशिया महाद्वीप का अधिकांश भाग देखें तो ये जो है कि ये उत्तरी गोलार्ध में है। आ, लेकिन देखें इंडोनेशिया के कुछ द्वीपों को तो ये जो है कि दक्षिणी गोलार्ध में भी स्थित हैं। तो पहला जो है कि ये सही हो जाएगा। अगर हम देखें अफ्रीका से जो है कि कैसे अलग होता है एशिया, तो लाल सागर तथा स्वेज जो डल जलडमरू मध्य है उससे जो है कि एशिया को अफ्रीका की मुख्य भूमि से अलग किया अलग किया जाता है। और इसमें दूसरा कह रहा है कि एशिया में जो है कॉकेसाइड, मंगोलाइड, नीग्रो व प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड प्रजाति के लोग निवास करते हैं। तो ये भी कथन जो है वो सही है, क्योंकि अगर हम एशिया को देखें तो ये नृजातीय विविधता के आधार पर एक संपन्न महाद्वीप है। तो इस प्रकार ये दोनों कथन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस नदी का प्रवाह साइबेरिया के मैदान से नहीं होता है? तो इसमें आ, देख लेंगे ऑप्शन। ऑप्शन ए है ओब, बी है यानी सी, सी है वोल्गा और डी है लीना। तो इसमें हम देख लेंगे कि किस नदी का जो प्रवाह है वो साइबेरिया के मैदान से नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि वोल्गा। आ, देख लेंगे यूराल पर्वत वो लीना नदी के बीच जो है उत्तरी निम्न भूमि का जो है कि विस्तार हुआ है और इसे ही जो है कि साइबेरिया के मैदान के रूप में भी जाना जाता है। और इस मैदान में ओब येनिसी और लीना नदियों का प्रवाह होता है, जबकि अगर हम वोल्गा नदी को देखेंगे तो वोल्गा जो है कि रूस के पश्चिमी भाग में प्रवाहित होती है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे कि किस नदी का प्रवाह साइबेरिया के मैदान से नहीं होता है, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि अगला प्रश्न है कि किंगरी बिंगरी संबंधित है। तो देखेंगे ये किंगरी बिंगरी क्या है। ऑप्शन है ए नदी, बी है पहाड़, सी है दर्रा और डी है बांध। तो देखेंगे किंगरी बिंगरी क्या है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये दर्रों के नाम है। आ, ये जो है कि उत्तराखंड में स्थित एक दर्रा है। ये दर्रा उत्तराखंड में स्थित है और उत्तराखंड के अन्य प्रमुख दर्रों को देखें तो इसमें हम देख सकते हैं मानाला, मानाला, फिर हम देख सकते हैं नीतीला और फिर ये एक हो जाएगा किंगरी बिंगरी। उस प्रकार हम देख सकते हैं डुंगरीला, बालचा दर्रा जो है, मुलिंगला, नेलंग, ये सभी दर्रे जो हैं ये उत्तराखंड के हैं। तो उत्तराखंड के दर्रों में देखेंगे मानला, नीतिला, डुंग डुंगरीला, बालचा, मुलिंगला जो है कि नेलंग, ये सभी दर्रे जो है उत्तराखंड के हैं और किंगरी बिंगरी भी जो है ये उत्तराखंड का दर्रा है। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि हरित क्रांति कृषि उन्नति योजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी योजना शामिल है? तो जो हरित क्रांति कृषि उन्नति योजना है उसके अंतर्गत कौन सी योजना इसमें शामिल है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है एकीकृत बागवानी विकास मिशन, आ, दूसरा इसमें है कि राष्ट्रीय संधारणीय कृषि मिशन, आ, तीसरा है कृषि सहयोग पर एकीकृत योजना, और इसमें जो है कि नीचे दिए कूट का सही प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। ऑप्शन इसमें देख लेंगे, विकल्पों को इसमें देख लेंगे। तो ए है केवल एक और दो, बी है केवल एक, सी है एक और तीन और डी है उपरोक्त सभी। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। इसमें हम देख लेंगे कि हरित क्रांति कृषि उन्नति योजना जो है वो एक केंद्र प्रायोजित योजना है तथा ये जो है एक अम्ब्रेला योजना है। ये जो है एक अम्ब्रेला योजना है जिसको वर्ष 2016-17 में प्रारंभ किया गया है। तो अगर और इसके अंतर्गत देखें तो इसके अंतर्गत कौन-कौन सी योजनाएं शामिल हैं, तो इसके अंतर्गत हम देख लेंगे एकीकृत बागवानी विकास मिशन, राष्ट्रीय संधारणीय कृषि मिशन और कृषि सहयोग पर एकीकृत योजना, ये तीनों योजनाएं शामिल हैं। और देख लेंगे कुल कितनी योजनाएं शामिल हैं, तो इसके जैसी कुल ग्यारह योजनाओं को इसमें शामिल किया गया है। कुल ग्यारह योजनाओं को इसमें शामिल किया गया है। तो इस प्रकार इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि ऑक्सीजन भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली अधातु है, और दूसरा है कि सिलिकॉन सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली उपधातु है, और तीसरा है कि एल्यूमिनियम जो है भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली धातु है। तीनों कथनों को देखें तो इनमें से कौन सा सही है और विकल्प देखेंगे। ए है केवल एक और दो, बी है केवल दो और तीन, सी है केवल एक और तीन और डी है उपरोक्त सभी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। देखेंगे ऑक्सीजन जो है कि भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली अधातु है, तो इस प्रकार ये जो ऑप्शन हो जाएगा वो सही हो जाएगा। सिलिकॉन को देखें तो सिलिकॉन जो है वो भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली एक उपधातु है। और इसके साथ साथ हम एल्यूमिनियम को देखें तो ये जो है कि भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे ये तीनों कथन सही हो जाएंगे और ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे, अगला प्रश्न है कि खासी समुदाय खासी जो समुदाय है उसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और पहला कथन है कि खासी उत्तर पूर्वी भारत में त्रिपुरा का एक स्वदेशी जातीय समूह है। और दूसरा कथन कह रहा है कि इस समुदाय में संपत्ति के उत्तराधिकार के मामले पुरुषों के माध्यम से संचालित होते हैं। तो इसमें से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन इसमें देख लेंगे, ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन आ, सही हो जाएगा, इसमें सबसे पहले हम पहला जो कथन है उसको देख लेते हैं। ये कह रहा है कि उत्तर पूर्वी भारत में जो खासी समुदाय है वो त्रिपुरा का एक स्वदेशी जाति समूह है। तो देखेंगे ये त्रिपुरा का ना होकर के ये मेघालय का एक स्वदेशी जातीय समूह है। तो इस प्रकार जो है कि ये कथन जो हो जाएगा वो हो जाएगा गलत। और अगर हम इसका देखें तो यहाँ पर जो है कि इसकी एक विशिष्ट संस्कृति है और ये मेघालय की सबसे बड़ी जनजाति है। खासी जनजाति को देखेंगे तो ये मेघालय की सबसे बड़ी जनजाति है। दूसरा कथन कह रहा है कि इस समुदाय में संपत्ति के उत्तराधिकार के मामले पुरुषों के माध्यम से संचालित होते हैं। तो अगर हम इसमें देखें तो संपत्ति का उत्तराधिकार और आदिवासी कार्यालय का उत्तराधिकार दोनों ही महिलाओं के माध्यम से संचालित होते हैं। यहाँ खासी आदिवासी परिवार की सबसे छोटी बेटी जो होती है, जो आदि उस आदिवासी परिवार की जो सबसे छोटी बेटी होती है वो परिवार में काफी जो है कि अधिक महत्व रखती है। तो इस प्रकार ये दोनों कथन गलत हो जाएगा और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के किस अनुसूची में शामिल किया गया है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन है अनुसूची एक, बी है अनुसूची दो, सी है अनुसूची तीन और डी है अनुसूची चार। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अनुसूची एक। देखेंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में इसको शामिल किया गया है तथा यह जो है कि आईयूसीएन आईयूसीएन यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में जो है इसकी रेड लिस्ट आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो है ये गंभीर रूप से संकट संकटग्रस्त यानी कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड की श्रेणी में इसको रखा गया है। तो इस प्रकार हाँ, हम इसको देख सकते हैं। अगर हम देखें वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 को तो यह अधिनियम पौधों और जानवरों की प्रजातियों के संरक्षण के लिए इस अधिनियमित किया गया था। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है। एक तरफ देखेंगे आ, कुछ जो है किस्म दिए हुए हैं और फसलों के, और एक दूसरी तरफ इससे संबंधित फसल दी हुई है, और इसमें से कौन सा सही सुमेलित है। तो इसमें हम देख लेंगे, इसमें सम्राट चना, अमोल मसूर, राधे मटर और डी रचना अरहर। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि <clears throat> सम्राट किस्म को देखें तो ये चने की किस्म है, और चने की अन्य किस्मों को अगर हम देखें, चने की अन्य किस्मों को अगर हम देखें तो सम्राट के साथ साथ चने की किस्मों में हो जाएगा प्रगति, सूर्या, पूसा, इसके साथ साथ रा, राधे, ये सभी जो हैं ये चने की किस्म हो जाएंगी। उसी प्रकार इसमें जो है कि सही सुमेलित हो जाएगा, यानी कि सम्राट जो है वो चने की किस्म है। दूसरा ये कह रहा है कि अमोल जो है वो मसूर की किस्म है, तो देखेंगे अमूर अमोल जो है वो मसूर की किस्म ना होकर के ये जो है कि अरहर की किस्म है। अमोल जो है वो अरहर की किस्म है। और सी है राधे, राधे जो है कि वो मधर मटर की किस्म है, तो यहाँ है, यहाँ बताया गया है कि राधे जो है कि चने चने की एक किस्म है, ना कि मटर की, इसलिए ये सही नहीं होगा। और डी है रचना, तो अगर हम रचना को देख लेंगे तो ये मटर की एक किस्म है, ना कि अरहर की, तो ये मटर की किस्म है ना कि अरहर की। तो इस प्रकार हम देख लेंगे ये तीनों जो हो जाएंगे वो गलत हो जाएंगे और इसमें सही जो सुमेलित हो जाएगा ए, इसका सही सुमेलित हो जाएगा। और हम आगे जो है कि मटर की किस्मों को देख लेते हैं। आ, मटर की किस्मों को देखें तो इसमें जो हो जाएगा रचना, अपर्णा, सपना, ये तीनों जो है रचना, अपर्णा, सपना, ये ये तीनों जो है ये मटर की किस्में हैं। और आगे हम अरहर की भी किस्मों को देख लेंगे, अरहर की किस्मों को देख लेंगे, इसमें हो जाएगा बहार, अमोल, लक्ष्मी, दुर्गा, आ, इसके साथ साथ हम आ, देख सकते हैं आ, पारस, ये सभी जो हैं ये अरहर की किस्में हैं। और इसमें हम आ, देख लेंगे तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है करनाल, बी है दिल्ली, सी है जोधपुर और डी है हैदराबाद। तो आ, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि करनाल में देखेंगे केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान जो है, इसका जो मुख्यालय है वो करनाल में स्थित है। बाकी हम अन्य संस्थानों को भी यहाँ देख लेंगे। देखेंगे Indian Institute of Sugar Cane Research, Indian Institute of Sugar Cane Research, ये कहाँ है? तो ये हो जाएगा लखनऊ में। इसके साथ साथ हम दूसरा देख लेंगे भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, तो ये हो जाएगा, ये कानपुर में है। इसके साथ साथ जो है कि भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान देख लेंगे। अगर देख लेंगे भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, तो ये जो है कि वाराणसी। इस प्रकार ये कुछ अनुसंधान संस्थ-, अन्य संस्थान हो गए, यानी कि Indian Institute of Sugar Cane Research को देखें तो ये लखनऊ में है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान देखें तो ये कानपुर में है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान देखें तो ये जो है कि वाराणसी में है। तो इस प्रकार केंद्रीय लवणता, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान देखें तो ये करनाल में इसका मुख्यालय है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखेंगे, अगला है कि बॉक्साइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक पाया जाता है? और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है बांदा, बी है इलाहाबा-, इलाहाबाद, सी है मिर्जापुर और डी है फिरोजाबाद। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि बांदा। अगर हम उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले खनिजों को देखें तो सर्वाधिक जो पाया जाता है बॉक्साइट वो बांदा में पाया जाता है। अगर हम देखें अन्य खनिजों को अगर इसमें हम देखें तो इसमें अगर हम चूना पत्थर को देखेंगे तो चूना पत्थर जो है ये मिर्जापुर में पाया जाता है, मिर्जापुर में पाया जाता है। बाकी हम इसमें अगर डोलोमाइट को देखें सोनभद्र जिले में, सोनभद्र, इसके साथ साथ हम देख लेंगे मिर्जापुर, बांदा, यहाँ जो है कि डोलोमाइट पाया जाता है। कांच रेत की बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो कांच रेत पाया जाता है ये इलाहाबाद जिले के करछना में पाया जाता है। ये जो है कि इलाहाबाद जिले के करछना में पाया जाता है। उसी प्रकार हम अ, संगमरमर देखें तो संगमरमर भी जो है कि सोनभद्र और मिर्जापुर में ही पाया जाता है। बॉक्साइट को देखें तो ये बांदा जिले में है। बाकी हम यूरेनियम को देखें तो ये ललितपुर जिले में पाया जाता है यूरेनियम।
ये जो है ललितपुर जिले में पाया जाता है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे सर्वाधिक बॉक्साइट जो पाया जाता है वो बांदा में। चूना पत्थर देख लेंगे ये मिर्जापुर, डोलोमाइट देखेंगे सोनभद्र, मिर्जापुर वो बांदा। कांच रेत को देख लेंगे तो इलाहाबाद के जो है करछना में, और आगे है यूरेनियम, तो यूरेनियम जो है कि वो ललितपुर जिले में पाया जाता है। और इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि बुंदेलखंड पट्टिताश्म जो है वो किस युग से या फिर किस अवधि से संबंधित है, और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है पूर्व कैम्ब्रियन, बी है प्री पैलियोजोइक, सी है चतुर्धातुक और डी है तृतीयक। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि प्री पैलियोजोइक। जो बुंदेलखंड का पट्टिताश्म है वो प्री पैलियोजोइक अवधि से या प्री पैलियोजोइक युग से संबंधित है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है कि राकर, परवाड़, मार प्रकार की मृदा जो मिट्टी है वो उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में पाई जाती है। ये जो मिट्टियों के नाम है वो उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में पाई जाती है, और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है भाबर क्षेत्र, ऑप्शन बी है बुंदेलखंड क्षेत्र, ऑप्शन सी है विंध्य क्षेत्र और ऑप्शन डी है तराई क्षेत्र। तो इसमें देख लेंगे कि ये मिट्टी कहाँ पाई जाती है, तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ये जो है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है। अगर हम मार मृदा को देखें तो ये जो मिट्टी जो होती है वो जो काली मिट्टी होती है या जिसको रेगुर भी कहते हैं, उतनी ही ये चिकनी होती है। जितनी रेगुर मिट्टी चिकनी होती है ये उतनी ही चिकनी होती है। और इसमें अगर हम देखें तो साठ से जो है पंद्रह प्रतिशत लोहा और पच्चीस प्रतिशत एल्यूमिनियम होता है। तो इस इस प्रकार की मिट्टी में देखेंगे साठ से पंद्रह प्रतिशत तक जो है कि इसमें लोहा और आगे हम देखें तो पच्चीस प्रतिशत तक एल्यूमिनियम इसमें होता है। और ये मिट्टी जो है उत्तर प्रदेश के पश्चिमी सीमा के जिलों में पाई जाती है। तो इसमें ये हो जाएगा। और बुंदेलखंड का क्षेत्र हम देख लेते हैं कि बुंदेलखंड के क्षेत्र में कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है ये बुंदेलखंड वाला जो क्षेत्र है। इसमें हम देख लेंगे ललितपुर, झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, ये इतने जिले जो है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में शामिल हैं। तो जो है कि राकर पर राकर परवान मार प्रकार की जो मृदा है वो बुंदेलखंड क्षेत्र में ही पाई जाती है। और इन क्षेत्रों में जो है कि उगाई जाने वाली मुख्य फसलें जो हैं वो चावल, गेहूं और गन्ना है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश में एक सीमा पार यानी कि ट्रांस बाउंड्री रिवर है, ट्रांस बाउंड्री नदी है। तो इसमें ऑप्शन देख लेंगे, ए है सोन, बी है रिहंद, सी है घाघरा और डी है गोमती। आ, सबसे पहले हम सीमा पार नदी को देखें तो ये सीमा पार नदी वो, वो नदी होती है जो कम से कम एक राजनीतिक सीमा या तो एक राज्य या फिर एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा आ, को जो है कि पार करती है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे ये जो है कि आ, सीमा पार नदी हो गई और इसमें उत्तर प्रदेश की सीमा पार नदी कौन सी है, तो ऑप्शन इसमें जो हो जाएगा सी, इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि घाघरा। अगर हम देखें सबसे ज़्यादा जो है कि सीमा पार नदियां, तो बांग्लादेश में इन नदियों की संख्या जो है सबसे अधिक है। बांग्लादेश को देखें तो बांग्लादेश में जो है इन नदियों की संख्या सबसे अधिक है और जिसमें विश्व की दो सबसे बड़ी नदियां गंगा और ब्रह्मपुत्र भी इसमें शामिल हैं। तो इस प्रकार हम देख लेंगे और ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है प्रश्न, अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के सबसे पुराने और नए, सबसे नए वन्यजीव अभ्यारण्यों का नाम बताइए। तो यूपी के सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य और सबसे नया वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? और ऑप्शन देखेंगे, ए है बखीरा और हस्तिनापुर, बी है कैमूर और कतरनिया घाट, सी है चंद्रप्रभा और ओखला और डी है चंद्रप्रभा और पीलीभीत। और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि चंद्रप्रभा और पीलीभीत। चंद्रप्रभा को देख लेते हैं। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है आ, ये सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य है और ये जो है कि चंदौली जिले में स्थित है। अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ जो है कि पक्षियों की 150 के लगभग जो है कि प्रजातियां यहाँ पाई जाती हैं। और अगर हम सबसे नए वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो ये पीलीभीत है।
पीलीभीत वन्यजीव अभ्यारण्य है और इसको जो है कि 2014 में स्थापित किया गया था। यह पीलीभीत जिले में ही स्थित है और इसे भारत का छियालीसवां बाघ अभ्यारण्य भी घोषित किया गया है। इसे भारत का छियालीसवां भाग्य अभ्या बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य चंद्रप्रभा है और सबसे नया वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो पीलीभीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला है, दिए गए युगों के सही कालक्रम बद्ध को चुनिए। सबसे पुराना है वो सबसे पहले आएगा, यानी कि जो सबसे पुराना होगा वो सबसे पहले उसको रखा जाएगा। तो इसमें हम देख लेते हैं, ए जो है वो Holocene, Pleistocene, Pliocene, Miocene, Eocene. B है Eocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene, Holocene. C है इओसीन, मायोसीन, प्लाइस्टोसीन, प्लायोसीन और होलोसीन, और डी है होलोसीन, प्लायोसीन, प्लाइस्टोसीन, मायोसीन युग और इओसीन युग। तो इसमें आ, जो सबसे पुराना है वो सबसे पहले आएगा और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इओसीन युग, उसके बाद मायोसीन युग, उसके बाद प्लायोसीन युग, फिर प्लेस्टोसीन, फिर होलोसीन। तो इस प्रकार हम देख लेंगे होलोसीन जो है कि सबसे नया आ, सबसे आ, और जो सबसे पुराना है वो इओसीन है। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देख लेंगे, अगला प्रश्न है, देखेंगे मिलान आधारित ये प्रश्न है और निम्नलिखित सूची का मिलान कीजिए। इसमें सूची एक और सूची दो दी गई है। सूची एक में जो है कि कोयला क्षेत्रों के नाम लिखे हुए हैं और दूसरे में इनसे संबंधित राज्यों को दिया हुआ है और इनका जो है कि मिलान करना है। आ, सबसे इसमें हम देख लेंगे, पहले है रानीगंज। इसमें हम देखेंगे रानीगंज को, तो रानीगंज कोयला क्षेत्र जो है ये पश्चिम बंगाल के पश्चिम बर्धमान जिले में है। तो इस प्रकार रानीगंज का हो जाएगा पश्चिम बंगाल। सिंगरौली कोयला क्षेत्र को देखेंगे तो ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के सिंगरौली और सोनभद्र जिले में है, तो बी का हो जाएगा दो। सिंगरेनी को देखें तो ये कोयला क्षेत्र जो है वो तेलंगाना और गोदावरी की घाटी में है, तो ये हो जाएगा तीन। और झरिया को देखें तो झरिया कोयला क्षेत्र जो है वो झारखंड के झरिया में है, तो ये चारों जो है सही सुमेलित है। इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार। अगला हम देखेंगे, अगला प्रश्न है कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा की किस्में निम्नलिखित में से प्रमुख फलों में से कौन सी हैं? तो ये जो किस्म किस्मों के नाम दिए हुए हैं, सुल्ताना गुलाबी और काली चंपा, वो किन फलों के हैं? और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन है शरीफा, बी है संतरा, सी है अमरूद और डी है अंगूर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ये सभी जो है कि अंगूर की किस्में हैं। और तो इस प्रकार इसमें जो है ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगर हम अंगूर को देखें तो भारत में जो है कि तीन अलग-अलग कृषि जलवायु क्षेत्रों में जो है कि अंगूर उगाया जाता है। जैसे कि हम देख सकते हैं भारत में उष्ण भारत में जो उप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, गर्म उष्ण उष्णकटिबंधीय और हल्के उष्णकटिबंधीय जलवायु क्षेत्रों में जो है इसको उगाया जाता है। और ये माना जाता है कि 1300 में जो है 1300 ईस्वी में फारस के आक्रमण आक्रमणकारियों द्वारा भारत में भारत के उत्तर में जो है कि अंगूरों को पेश किया गया था। तो इस प्रकार ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभी कथन ए और दूसरे को कथन आर के रूप में आ, जो है कि यहाँ बताया गया है। तो हम अभी कथन देख लेते हैं। अभी कथन जो ए है ये कह रहा है कि तीस्ता नदी पहले गंगा की सहायक नदी थी, आजकल ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। और इसका कारण ये बताया गया है कि जो नदी अप, जो नदी अपहरण है वो जो है कि हिमालय की नदियों का एक प्रमुख गुण है। तो देख लेंगे आ, कौन सा इसमें सही उत्तर है। ए है ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है। बी है ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सी है ए सत्य है लेकिन आर असत्य है, और डी है ए असत्य है लेकिन आर सत्य है। तो इसमें हम देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ये जो दोनों कथन जो है वो सत्य हैं और जो और कारण आर जो है कथन ए की सही व्याख्या करता है। अगर हम देखें तीस्ता नदी जो थी वो पहले गंगा की सहायक नदी थी और अभी वर्तमान में देखें तो ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। और इसका कारण क्या है तो नदी अपहरण जो है इसका प्रमुख कारण है। अगर हम देखें नदी अपहरण जो है तो ये हिमालयी नदियों का एक एक प्रमुख विशेषता है। हिमालय की नदियों की ये प्रमुख विशेषता है जो नदी अपहरण है। और ये जो है कि मुख्य रूप से नदी के ऊपरी कटाव के कारण होता है, यानी कि वो अपने पड़ोसी धारा को अपने में शामिल कर लेती हैं या उस पर जो है कि नदियां कब्जा कर लेती हैं तथा नदियों को इस प्रकार से ये मोड़ लेती हैं। तो हिमालय जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में जो है कि ये बहुत ही एक सामान्य बात है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि कारण और कथन दोनों सही हैं और कारण आर कथन ए की सही व्याख्या है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसमें नेक्स्ट देखेंगे, अगला प्रश्न जो है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी का सही रूप से मेल खाती है। और इसमें हम इडुक्की को देख लेंगे। इडुक्की जो है वो थर्मल पावर स्टेशन, सबरीगिरी जल विद्युत परियोजना, सी है घाटप्रभा सिंचाई परियोजना और डी है रामगंगा बहुउद्देशीय परियोजना। और इसमें हम विकल्पों को देख लेंगे तो कौन सी जोड़ी सही रूप से मेल खाती है। और ए है दो तीन और चार, बी है एक दो और तीन और चार और सी सी है तीन और चार और डी है एक और दो। तो अगर इन आ, सभी को देखें तो इसमें जो ऑप्शन आ, सही हो जाएगा, इसमें दो तीन और चार इसमें आ, जो है कि सही रूप से मेल किया हुआ है। तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगर हम इडुक्की को देखें तो इडुक्की जो है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन का जो है कि ये समर्थन करता है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे। अगर इडुक्की को देखें ये जो है कि सही रूप से मेल नहीं खाता है। अगर इसको देखें तो ये जो है कि पेरियार नदी पर है, ये जो है कि पेरियार नदी पर है इडुक्की बांध और एशिया के सबसे ऊंचे आर्क बांधों में से एक है। एशिया के सबसे ऊंचे आर्क बांधों में से ये एक है। तो इस प्रकार ये जो है कि सही रूप से सुमेलित नहीं है। बाकी अन्य ऑप्शन को देख लेंगे तो सबरीगिरी को देख लेंगे तो सबरीगिरी जो है कि जल विद्युत परियोजना है और ये जो है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट केरल की दूसरी सबसे बड़ी पनबिजली परियोजना है। केरल की दूसरी सबसे बड़ी जो है कि पनबिजली परियोजना है। तो ऑप्शन नंबर जो दूसरा है सबरीगिरी वो सही सुमेलित है। अब आगे हम देख लेते हैं घाट प्रभा को। तो घाट प्रभा जो है वो एक सिंचाई परियोजना है और ये कृष्णा की एक सहायक नदी है जो कर्नाटक में बहती है। तो घाट प्रभा को देखेंगे, ये कृष्णा की सहायक नदी है और ये जो है कि कर्नाटक में बहती है। और जो है कि घाट प्रभा का जो है कि हिंडकल में पनबिजली और सिंचाई बांध है। तो इस प्रकार हम इसको देख सकते हैं। रामगंगा को देख लेंगे तो रामगंगा जो है ये बहुउद्देशीय परियोजना है और इसे जो है कि रामगंगा जो बांध है इसे कालागढ़ बांध के भी नाम से जाना जाता है। और ये कहाँ है? ये जो है कि उत्तराखंड में है। ये जो है कि उत्तराखंड के जो पौड़ी गढ़वाल जिला है उसमें जो है ये बांध है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे। और यह जो है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क के भीतर है। ये परियोजना देखेंगे तो ये जो है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क के भीतर है। तो इस प्रकार इसको हम देख लेंगे तो ये तीनों जो है कि सही सुमेलित हैं और इसमें जो है कि पहला सही सुमेलित नहीं है, दो, तीन और चार सही सुमेलित हैं और ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि तातीपाका या फिर टाटीपका तेल रिफाइनरी किस राज्य में स्थित है? और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे, ए है असम, बी है उत्तर प्रदेश, सी है कर्नाटक और डी है आंध्र प्रदेश। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि आंध्र प्रदेश। अगर हम देखें तातीपाका तेल रिफाइनरी को तो ये आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में स्थित है। आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में स्थित है और इसकी जो स्थापना की गई थी वो तीन सितंबर दो हज़ार एक को इसकी स्थापना की गई थी। और ये पेट्रो उत्पादों का उत्पादन करने वाली ओएनजीसी की पहली तेल रिफाइनरी है। इसको अगर हम देखें तो ये जो है कि ओएनजीसी की जो है कि पहली तेल रिफाइनरी है। और ओएनजीसी के बारे में देख लें तो ओएनजीसी जो है इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1956 में हुई थी। बाकी ये देखें तो भारत की सबसे ऊंची जो है कि ये एक ऊर्जा कंपनी है और इसे महारत्न का दर्जा दिया गया है और इस, ये महारत्न का दर्जा इसको 2010 में दिया गया था। और ये जो है कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन काम करता है। अगर इसका हेडक्वार्टर देख लें तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में है। तो इस प्रकार देख लेंगे, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, अगला प्रश्न देखेंगे कि मयूरभंज, कुद्रेमुख और बैलाडीला के स्थलों में क्या एक समान है? यानी तीन, ये जो तीन स्थलों के नाम दिए हुए हैं, इन तीनों में क्या समान है? तो ये है कि ये महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। दूसरा है ये भारत में लौह अयस्क की पेटियां हैं। सी है ये परमाणु ऊर्जा संयंत्रों के सुप्रसिद्ध स्थल है। और डी कह रहा है कि ये तांबा खदानों के वृहत स्थलों में से एक है। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ये भारत में लौह अयस्क की पेटियां हैं, ये जो है कि ऑप्शन जो है कि सही हो जाएगा। अगर हम देखें तो भारत में प्रमुख जो है कि लौह अयस्क की पेटियां हैं, जैसे कि हम उदाहरण के लिए समझ सकते हैं, जैसे कि उड़ीसा झारखंड पेटी, उड़ीसा झारखंड पेटी, अगर इसको देख लें तो उड़ीसा के मयूरभंज और केंदुझार जिलों में जो है बादामी पहाड़ी है और यहाँ जो है कि उच्च कोटि का हेमेटाइट अयस्क पाया जाता है। तो उड़ीसा में हम देख लेंगे तो मयूरभंज, मयूरभंज और केंदुझार जिलों में जो है कि बादामी पहाड़ी है और यहाँ जो है कि हम हेमेटाइट के अयस्क यहाँ देख सकते हैं। और इसी के साथ साथ हम अगर झारखंड में देखें तो झारखंड के सिंहभूमि जिले में जो है हेमेटाइट अयस्क का खनन किया जाता है। तो झारखंड का जो सिंहभूमि जिला है वहाँ भी जो है कि हेमेटाइट के अयस्क पाए जाते हैं। बाकी दूसरी पेटी अगर हम जैसे कि एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि दुर्ग बस्तर जो पेटी है, दुर्ग बस्तर पेटी, ये भी है, ये जो है कि छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में है, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में है। और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में प्रसिद्ध जो बैलाडीला पहाड़ियाँ पहाड़ियाँ हैं उनकी श्रेणी में अत्यधिक उच्च कोटि का है जो है हेमेटाइट वहाँ भी पाया जाता है। तो इस प्रकार देख सकते हैं कि बहुत सारे लौह अयस्क पेटियां जो है कि भारत में पाई जाती हैं। और जो मयूरभंज है, कुद्रेमुख है, बैलाडीला है, ये जो है कि भारत में लौह अयस्क की पेटियां हैं। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे प्रश्न। अगला प्रश्न है कि भारतीय भूगर्भ विज्ञान से संबंध संदर्भित मालदा जो भ्रंश है वो पृथक करता है। तो मालदा मालदा भ्रंश जो है वो आ, किसको अलग करता है? ऑप्शन इसमें हम देख लेंगे। ऑप्शन ए है सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला से विंध्य पर्वत श्रृंखला को, और इसमें हम देखेंगे बी अरावली पर्वत श्रृंखला से जो है कि दक्षिण पर्वत श्रेणी को, सी है पश्चिमी घाट को, पश्चिमी घाट से पूर्वी घाट को, और डी है प्रायद्वीपीय पठार से मेघालय के पठार को। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि प्रायद्वीपीय पठार से मेघालय के पठार को। तो इसमें हम देख लेंगे जो मेघालय का पठार है वो प्रायद्वीपीय पठार का ही एक हिस्सा है। और हम अगर देखें तो भारत का जो प्रायद्वीपीय भूखंड है वो उसकी उत्तरी अगर हम सीमा देख लें तो ये जो है कि बिल्कुल ही एक अनियमित दिखती है। ये जो है कि कच्छ के रन से प्रारंभ होती है और एक रेखा के रूप में अगर हम देखें तो ये अरावली पर्वत अरावली पर्वत जो श्रृंखला है उसके पश्चिम से गुजरती है दिल्ली तक, तथा वहां से जो है गंगा नदी के समानांतर चलती है। उसके बाद अगर हम देखें तो राजमहल की पहाड़ियों से जो है कि ये जो है कि पूरा फैला हुआ है। तो ये हो गई जो प्रायद्वीपीय जो भूखंड है, जो भारत का जो है कि प्रायद्वीपीय जो भूखंड है उसकी ये उत्तरी सीमा हो गई। तो इस प्रकार हम इसको देख सकते हैं। और इसमें हम अगर देखें तो पश्चिम बंगाल में जो मालदा भ्रंश है वो उत्तर पूर्वी भाग को जो है कि छोटा नागपुर पठार से अलग करता है। अगर हम सामान्यतः देखें तो जो मालदा भ्रंश है वो प्रायद्वीपीय पठार से जो है मेघालय के पठार को अलग करता है। तो यहाँ जो हो जाएगा ये मालदा भ्रंश हो जाएगा और ये जो है कि प्रायद्वीपीय भाग को जो है कि ये मेघालय के पठार को ये अलग करता है। तो इस प्रकार अगर हम ये देखें मेघालय के पठार को जो कि उत्तर पूर्व में है, तो ये जो है कि प्रायद्वीपीय पठार के का ही एक भाग है जो कि मालदा भ्रंश के द्वारा अलग हो गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे अगला प्रश्न कि दिन में यह ग्रह इत, इतना गर्म हो जाता है कि सीसा पिघला देता है, लेकिन रात में तापमान गिरकर माइनस दो सौ पचहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता है। तो ये जो है कि किस ग्रह के बारे में ये बात हो रही है, ऑप्शन इसमें हम देख लेंगे। ऑप्शन है शनि ग्रह, बी है मंगल ग्रह, सी है बुध और डी है नेपच्यून। ग्रहों को देख लेंगे तो ये अगर सूर्य है और इसके हम ग्रहों को अगर हम देख लेंगे तो ये हो जाएगा मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स और फिर हम इसमें हम देख लेंगे जुपिटर, जुपिटर को, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। तो इस प्रकार हम देख लेंगे ये जो बात हो रही है ये बुध ग्रह की बात हो रही है। अगर हम देखें तो भले ही बुध जो है कि सूर्य के सबसे निकट ग्रह है, फिर भी इसकी सतह जो होती है वो इतनी ठंडी रहती है रात रात में जो है, दिन के दौरान इसका तापमान अगर हम देखें तो 450 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। बुध का तापमान जो है कि दिन में बहुत अधिक पहुंच जाता है, 450 डिग्री सेल्सियस यानी 840 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। वहीं अगर रात में हम इसका तापमान देखेंगे तो ये जो है कि शून्य से माइनस दो सौ पचहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट तक गिर जाता है। और इसका ये कारण है कि सूर्य अगर हम देखें बुध के पास जो है वातावरण जो है बिल्कुल हल्का है या फिर बिल्कुल ना के बराबर है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि सूर्य के सबसे निकट है, लेकिन दिन में जो है कि तापमान बहुत इसका गर्म हो जाता है, लेकिन रात में ही जो है ये उतना ही ठंडा हो जाता है। और इसका ये कारण है कि इसके पास जो है कि अपना वातावरण नहीं है। अगर हम ग्रहों को देख लेंगे तो ग्रहों में जो आगे के चार ग्रह हैं यानी कि ये बुध, मरकरी, वीनस, शुक्र, ये जो हो जाएगा अर्थ और ये हो जाएगा मार्स, यानी कि पृथ्वी और मंगल। तो ये आगे के जो ग्रह हैं ये चट्टानों और धातुओं से बने हैं। ये आगे के जो ग्रह हैं ये चट्टानों और धातुओं से बने हैं। और पीछे के ग्रहों में अगर हम देख लें यानी कि जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून को, यानी बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण को, तो ये जो है कि गैसों से बने हैं।
इस प्रकार हम देख लेंगे ये जो बात कही जा रही है ये बुद्ध के संदर्भ में कही जा रही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे, अगला प्रश्न जो है कि हमारे सौर मंडल के किस ग्रह में विशाल वलय है जो एक छोटी दूरबीन से आसानी से दिखाई देते हैं। तो इसमें हम देख लेंगे, ए है बृहस्पति, बी है बुध और सी है शनि और डी है अरुण। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा, इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शनि इसका सही जो है कि उत्तर हो जाएगा। अगर हम देखें तो शनि में जो है कि हजारों बहुत ही गैसों से निर्मित जो है कि सुंदर छल्ले हम इसमें देख सकते हैं। और लेकिन शनि जो है वो एकमात्र ऐसा ग्रह नहीं है कि जिसके पास छल्ले छल्ले या रिंग्स हैं या फिर वलय हैं। इसके साथ साथ जो है हम अन्य ग्रहों के पास भी छल्ले देख सकते हैं, जैसे उसमें अरुण, बृहस्पति इत्यादि को हम देख सकते हैं। और ये जो ग्रह हैं ये सब, ये जो है अगर हम देखें बृहस्पति को, शनि को, तो ये ज़्यादातर जो है कि हाइड्रोजन और हीलियम से इनकी जो सतह है वो बनी है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज की क्लास में इतना ही। Thank you.